आप अगर stock market के साथ जुड़े हुए हो या फिर stock market को बेसिक से सीखना चाहते हो तो आपको share buyback क्या होता है इसको ठीक से समझना होगा। और इस वीडियो में हम इसी share buyback को डिटेल्स में समझने की कोशिश करेंगे। तो इसमें से फर्स्ट हम देखेंगे कि what is buyback, मतलब buyback क्या होता है। नेक्स्ट हम देखेंगे reasons for share buyback, मतलब कंपनियाँ अपना ही शेयर को क्यों buyback करता है, इसका जो अलग-अलग रीजन है उसको हम देखेंगे। नेक्स्ट हम देखेंगे टाइप्स ऑफ shares buyback, मतलब कंपनियाँ जो share buyback करता है वो अलग-अलग टाइप का होता है, तो वो कौन सा कौन सा टाइप है उसको देखेंगे। फिर अलग-अलग टाइप के अंदर अलग-अलग प्रोसीजर फॉलो किया जाता है, तो वो कौन सा प्रोसीजर होता है buyback करने का, वो सब के बारे में हम चर्चा करेंगे। तो चलिए फर्स्ट हम देख लेते हैं what is buyback. इसमें क्या होता है, कोई भी कंपनी अपना खुद का शेयर को अपने एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर से परचेस करता है और इसी सिस्टम को buyback कहा जाता है। किसी भी कंपनी का जो शेयर होल्डर है वो प्रोमोटर्स हो सकता है, वो इंस्टीट्यूट हो सकता है, वो पब्लिक हो सकता है, वो म्यूचुअल फंड हो सकता है, वो एफ आई आई इन्वेस्टर हो सकता है। तो सभी टाइप का जो शेयर होल्डर है उनमें से अगर कंपनी अपना ही शेयर को बाय कर रहा है तो उसी को ही buyback कहा जाता है। तो इसमें आप देख सकते हो कि शेयर होल्डर का कैटेगरी में प्रोमोटर भी आ रहा है। तो आप में से अगर कोई नॉन फाइनेंस बैकग्राउंड का है या फिर बिजनेस के साथ जुड़े हुए नहीं हो तो उनको इसमें कंफ्यूजन हो सकता है कि प्रोमोटर और कंपनी तो एक ही है, लेकिन ऐसा नहीं है। बिजनेस का नजरिए में प्रोमोटर और कंपनी दोनों अलग है। कंपनी को भी एक आर्टिफिशियल इंडिविजुअल की तरह देखा जाता है। प्रोमोटर्स के पास अगर कंपनी के शेयर्स है तो वो प्रोमोटर्स भी कंपनी का ही शेयर होल्डर बन जाता है, लेकिन कंपनी और प्रोमोटर दोनों ही अलग है। जैसे हर एक अलग-अलग शेयर होल्डर है, जैसे पब्लिक है, इंस्टीट्यूट है, म्यूचुअल फंड है, एफ आई इन्वेस्टर है, उसी तरह का प्रोमोटर्स के पास अगर शेयर है वो भी इस कैटेगरी में आ जाता है कि शेयर होल्डर का कैटेगरी में है वो। तो जब भी कोई कंपनी अपना ही शेयर होल्डर से इसी तरह शेयर को बाय करता है उसी को buyback कहा जाता है। लेकिन ये जो कंपनी है अपना शेयर को इशू किया था शेयर होल्डर के बीच में फंड उठाने के लिए, तो फंड उठाया, फिर कंपनी दोबारा क्यों शेयर को बाय करता है, ये सवाल आपका मन में होगा। तो इसका बहुत सारा कारण होता है, तो इस, इस कारण के लिए कंपनी अपना शेयर को buyback करता है। लेकिन उनमें से कुछ जो कॉमन कारण है उसके बारे में अभी हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए देख लेते हैं buyback का जो कॉमन कारण है वो क्या-क्या हो सकता है। तो फर्स्ट जो कारण है वो है एक्सेस सरप्लस मनी, मतलब कंपनी के पास अगर ज़्यादा पैसा सरप्लस में रह जाता है तो उस पैसे का अगर उपयोग नहीं कर पाता है, मतलब कंपनी का जो अलग प्रोजेक्ट है वो अगर नहीं आता है, कंपनी के पास पैसा पड़ा है या फिर ग्रोथ में नहीं इस्तेमाल कर पाता है, तो उस पैसे से कंपनी अपना जो शेयर है उसको buyback करना चाहते हैं। या कंपनी अपना ग्रोथ में भी पैसा डाल रहा है, फिर अपना नया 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 प्रोजेक्ट उसमें भी डाल रहा है, उसके बाद भी कंपनी के पास सरप्लस पैसा रह जाता है, तो कंपनी उस पैसे से अपना शेयर को buyback करना चाहता है। तो ये तो गया फर्स्ट कारण। नेक्स्ट कारण है टैक्स सेविंग। तो इसको आपको समझाने के लिए मैं, मुझे थोड़ा आपको कुछ दिखाना पड़ेगा लिख के। जैसे कंपनी के पास अगर एक्सेस मनी है तो कंपनी एक तो बाय बैक कर सकता है अपना शेयर को, या फिर कंपनी क्या कर सकता है, अपना शेयर होल्डर को dividend दे सकता है। तो कंपनी अगर अपना प्रॉफिट से ये जो dividend अपना शेयर होल्डर को दे रहा है तो उसमें क्या होता है, कंपनी जब dividend देना जाता है अपना शेयर होल्डर को, तब कंपनी को एक टैक्स देना पड़ता है जिसका नाम है dividend डिस्ट्रीब्यूशन टैक्स। उसके बाद भी कंपनी अपना शेयर होल्डर को dividend दे दिया है, फिर कोई शेयर होल्डर का अगर वन ईयर का dividend टेन लाख से ज़्यादा आ रहा है उसके ऊपर भी एक टैक्स लग जाता है। तो इस केस में कितना बार टैक्स देना पड़ रहा है एक ही कमाई के ऊपर? देखिए, कंपनी जब प्रॉफिट कमाया तो उसके ऊपर एक बार टैक्स देना पड़ा, फिर कंपनी dividend देने जाता है तो dividend डिस्ट्रीब्यूशन टैक्स देना पड़ रहा है, फिर शेयर होल्डर को dividend दे रहा है, अगर उनका dividend वन ईयर में टेन लाख से ऊपर आ रहा है तो उसके ऊपर एक बार टैक्स देना पड़ रहा है। तो एक ही कमाई में तीन तीन देना पड़ रहा है। तो इसी को सॉल्व करने के लिए कंपनी क्या करता है, dividend देने के बजाय बाय बैक कर लेता है। मान लेते हैं कंपनी अपना शेयर होल्डर को हंड्रेड करोड़ dividend देना चाहता है, तो इसमें हंड्रेड करोड़ dividend देना जाएगा तो पहले तो ये हंड्रेड करोड़ में जो मुनाफा कमाया उसमें तो एक बार टैक्स दे ही दिया, फिर dividend डिस्ट्रीब्यूशन टैक्स देना पड़ेगा, फिर अगर शेयर होल्डर जिस शेयर होल्डर को दे रहा है उसका टेन लाख से ऊपर हो रहा है वन ईयर के अंदर तो उनको फिर से टैक्स देना पड़ेगा। तो इसी से बचने के कंपनी क्या करता है, इस वन हंड्रेड करोड़ का share buyback कर लेता है, तो उसमें जो टैक्स है इससे छुटकारा मिलता है। लेकिन मैं यहाँ पे आप और एक चीज़ बताना चाहूँगा कि जो 2020 का जो लास्ट बजट आया था उसमें एक नया रूल्स लागू किया गया, जैसे ये dividend डिस्ट्रीब्यूशन टैक्स इसको निकाल दिया गया। मतलब कंपनी अगर dividend दे रहा है अपना शेयर होल्डर को तो उसमें से ये dividend डिस्ट्रीब्यूशन टैक्स को निकाल दिया गया, इस कंपनी को देना नहीं पड़ेगा अब से। लेकिन जो dividend शेयर होल्डर को दिया जा रहा है, अगर किसी भी शेयर होल्डर का dividend वन ईयर के अंदर फाइव लाख से ऊपर है तो जितना भी ये ऊपर जाएगा उसके ऊपर ten percent ten percent T D S काट लिया जाएगा। तो 2020 से ये नियम लागू किया गया, पहले ये था, अभी ये नियम लागू किया। देखिए, और ये जो इन्फॉर्मेशन मैंने आपको अभी दिया है कि फाइव लाख और टीडीएस, इसके ऊपर मैं हंड्रेड परसेंट श्योर नहीं हूँ, क्योंकि मैं एक आर्टिकल में पढ़ रहा था इसके बारे में और उसको मैंने जांच भी नहीं किया और किसी को पूछा भी नहीं, जस्ट पढ़ रहा था और आपको यहाँ पे आके बता दिया। क्योंकि देखिए, हम और आप जैसा रिटेल इन्वेस्टर, हमको तो कभी भी इतना ज़्यादा dividend आता ही नहीं है, तो इसीलिए मैं इसके बारे में ज़्यादा इतना रिसर्च भी नहीं करता हूँ और पढ़ता भी नहीं हूँ। जस्ट मैंने जब share market को सीख रहा था तो share buyback क्या होता है उसका कंसेप्ट समझ लिया, और जो भी अंदर का चीज़ है जैसे dividend डिस्ट्रीब्यूशन टैक्स, ये सब टैक्स ये हर साल चेंज होता रहता है, तो हम तो उतना बड़ा इन्वेस्टर नहीं है, इसलिए हम अपडेट भी नहीं रहते इसके साथ साथ। लेकिन क्योंकि क्योंकि हम share market के साथ जुड़े हैं और share market को सीख रहे हैं, तो share buyback को आपको तो समझना पड़ेगा और उसी को समझने के लिए ये सब आपको सीखना पड़ेगा। आप अभी बेसिक लेवल पे हो तो बेसिक लेवल पे आपको इतना पता होगा तो काफ़ी है। हाँ, अगर आप अगर बड़े लेवल तक चला जाते हो, आपका dividend इतना तक आ रहा है, तो आपका अपडेट रहना पड़ेगा कि कब कितना क्या चेंज किया जा रहा है उसके ऊपर। लेकिन ये जो मैंने अभी जानकारी दिया है, अगर किसी भी व्यूअर्स को पता है कि हाँ ये सही है या फिर इससे भी कुछ एक्स्ट्रा है, तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बताएगा, तो हमें भी जानकारी मिल जाएगा और अदर्स व्यूअर को भी जानकारी मिल जाएगा। लेकिन हमारा जो मेन मकसद मकसद था आपको समझाना कि कंपनी buyback लाता है टैक्स सेविंग के लिए, वो मैं आपको यहाँ पे समझा दिया। नेक्स्ट कारण है कि टू इंक्रीज प्रोमोटर स्टेक, मतलब कंपनी का जो प्रोमोटर्स है उनका स्टेक को इंक्रीज करने के लिए भी buyback लाया जाता है। तो इसको भी समझाने के लिए तो मुझे कुछ आपको यहाँ पे लिख के भी दिखाना पड़ेगा। जैसे अगर आप जानते हो कि कोई कंपनी के अंदर जिसका शेयर होल्डिंग परसेंटेज ज़्यादा है उन्हीं का ही माना जाता है, मतलब उन्हीं का ही डिसीजन को ज़्यादा महत्व दिया जाता है। कंपनी में कुछ भी अगर चेंज किया जाता है तो सबसे पहले जिसका शेयर शेयर होल्डिंग ज़्यादा है उन्हीं का ही सुना जाएगा। तो अगर प्रोमोटर्स के पास कम शेयर होल्डिंग रहेगा और जो अदर्स इन्वेस्टर है उनके पास ज़्यादा परसेंट शेयर होल्डिंग रहेगा, तो जो भी डिसीजन लिया जाएगा वो अदर इन्वेस्टर के ऊपर डिपेंड करेगा, ना कि प्रोमोटर के ऊपर। तो प्रोमोटर क्या करता है इस केस में, अपना शेयर होल्डिंग को बढ़ाने के लिए, मतलब परसेंटेज को बढ़ाने के लिए buyback का इस्तेमाल करता है, या फिर किसी भी रीजन में अपना शेयर होल्डिंग को बढ़ाने के लिए buyback का इस्तेमाल करता है। तो वो किस तरह का अभी मैं आपको समझाता हूँ। जैसे मान लेते हैं कोई एक कंपनी है, उसका टोटल आउटस्टैंडिंग शेयर है हंड्रेड, मतलब ये हंड्रेड शेयर सभी शेयर होल्डर के बीच में है और इसमें से फोर्टी फाइव परसेंट है प्रोमोटर्स के पास, यानी फोर्टी फाइव शेयर है प्रोमोटर के पास, और बाकी फिफ्टी फाइव परसेंट यानी फिफ्टी फाइव शेयर है अदर इन्वेस्टर के पास। तो अभी कंपनी का जो ये प्रोमोटर है वो चाहता है कि अपना जो ये शेयर होल्डिंग है, मतलब शेयर होल्डिंग का जो परसेंटेज है इसको इंक्रीज करके फिफ्टी परसेंट के ऊपर करना। प्रोमोटर अपना शेयर होल्डर को बढ़ाने के लिए इसी तरह buyback को किस तरह इस्तेमाल करता है वो अभी दिखाता हूँ मैं आपको। जैसे ट्वेंटी परसेंट का buyback का ऐलान किया, मतलब हंड्रेड शेयर है और twenty percent share company buy back कर लेगा, मतलब कंपनी के खुद के पास रिटर्न आ जाएगा। तो कंपनी का अभी टोटल शेयर होल्डर है ये अदर शेयर होल्डर और प्रोमोटर, ये टोटल शेयर होल्डर है। तो buyback करेगा तो यहीं से ही buyback आएगा, तो ट्वेंटी परसेंट buyback आएगा, ट्वेंटी परसेंट यानी ट्वेंटी शेयर वापस आ जाएगा। और ये जो buyback है इसमें कोई भी इन्वेस्टर अपना मर्जी से हिस्सेदारी ले सकता है, मतलब रिटर्न कर सकता है या ना भी कर सकता है। तो जो प्रोमोटर है वो तो इसमें हिस्सेदारी नहीं लेगा क्योंकि उनको स्टेक बढ़ाना है, तो अपना शेयर होल्डर तो इसमें छोड़ेगा नहीं। लेकिन अदर जो इन्वेस्टर है उनको अगर अच्छा प्राइस मिल रहा है तो वो छोड़ देगा, मतलब buyback में हिस्सेदारी ले लेगा। तो अभी इस सिचुएशन में कंपनी का जो टोटल आउटस्टैंडिंग शेयर रहेगा वो होगा एट्टी, क्योंकि ट्वेंटी शेयर होल्डर से बाय बैक कर लिया है, अभी 80, तो 80 में से 45 शेयर रहेगा प्रोमोटर के पास, क्योंकि उन्होंने बाय बैक में हिस्सेदारी नहीं लिया, उनके पास जितना शेयर है उतना ही रह गया। और जो अदर इन्वेस्टर है उन्होंने 20 शेयर रिटर्न कर दिया, तो उनके पास रहेगा 35 अदर इन्वेस्टर के पास। तो अभी इस सिचुएशन में जो प्रोमोटर के पास है वो टोटल आउटस्टैंडिंग शेयर का 56.25% और अदर इन्वेस्टर का है 43.75%। तो इसी तरह बायबैक का इस्तेमाल करके प्रोमोटर कंपनी में अपना स्टेक को इंक्रीज कर देता है। तो जनरली यही तीन कारण रहता है। इसके अलावा भी और भी छोटा मोटा बहुत सारा कारण रहता है, लेकिन एक बेसिक लेवल का नॉलेज लेने के लिए आपको उतना डीप जाने का जरूरत नहीं है। हाँ, अगर आप एडवांस लेवल का फंडामेंटल एनालिसिस कर रहे हो तो आपको सभी टाइप का बायबैक को जानना पड़ेगा। तो फिलहाल ये तो हम बेसिक लेवल का जो सीरीज है वो इसको कवर कर रहा है, तो इसमें हम उतना डिटेल्स नहीं जाएंगे। हाँ, जब हम फंडामेंटल एनालिसिस का एडवांस लेवल का सीरीज लाएंगे तो उसमें आपको अलग-अलग जो बायबैक होता है उसके बारे में बताऊंगा, क्योंकि उसमें आपको अलग-अलग लेवल का बायबैक को जानना पड़ेगा, क्योंकि कंपनी किस तरह का बायबैक ला रहा है, फिर उसके वजह से किस तरह का शेयर प्राइस में इंपैक्ट पड़ेगा, किस तरह का बैलेंस शीट में इंपैक्ट पड़ेगा, वो सब आपको जानना पड़ेगा तब, क्योंकि तब आप एडवांस लेवल का फंडामेंटल एनालिसिस करोगे। तो अभी इस वक्त इतना जानना आपके लिए काफ़ी है। तो यहाँ पे मैं आपको और एक बताना चाहूँगा कि जब कंपनी अपना शेयर को बायबैक कर लेता है तो कंपनी का जो ईपीएस है यानी अर्निंग पर शेयर है वो इंक्रीज हो जाता है। तो वो कैसे वो एक बार देख लेते हैं। जैसे ईपीएस का जो फॉर्मूला है वो है total earnings divided by total outstanding shares. मतलब कंपनी का जो टोटल अर्निंग क्या है कंपनी ने डिवाइडेड बाय कंपनी का जो टोटल आउटस्टैंडिंग शेयर रहता है। तो हम मान लेते हैं किसी कंपनी का टोटल अर्निंग है फाइव हंड्रेड रुपीज़ एग्जाम्पल के तौर पर, और कंपनी का जो टोटल आउटस्टैंडिंग शेयर है वो है फिफ्टी। तो कंपनी का जो ईपीएस यानी अर्निंग पर शेयर होगा टेन। तो कंपनी अगर बायबैक कर लेता है अपना आउटस्टैंडिंग शेयर को, तो मान लेते हैं कंपनी टेन शेयर बायबैक कर, तो कंपनी का शेयर रह जाएगा फोर्टी। तो अभी इसी सिचुएशन में कंपनी का जो ईपीएस होगा वो होगा ट्वेल्व पॉइंट फाइव। तो इस तरह कंपनी अगर अपना शेयर को बायबैक कर लेता है तो शेयर कम हो जाता है, साथ ही साथ कंपनी का ईपीएस इंक्रीज होता है, क्योंकि शेयर बायबैक कर रहा है तो अर्निंग तो कम नहीं होगा, अर्निंग तो सेम ही है, तो साथ ही साथ उसको ईपीएस इंक्रीज हो जाता है। तो जैसे ही कंपनी का ईपीएस इंक्रीज हो जाएगा तो कंपनी का फंडामेंटल स्ट्रांग हो जाएगा और साथ ही साथ कंपनी का जो शेयर प्राइस है मार्केट में वो भी इंक्रीज हो जाता है। तो अभी हम देखेंगे कि कितना टाइप का शेयर बायबैक होता है और जो अलग-अलग टाइप का शेयर बायबैक है वो किस तरह काम करता है। तो फर्स्ट जो टाइप है वो है open market. इसमें क्या होता है, इसमें कंपनी मार्केट में जो प्राइस चल रहा है, मतलब शेयर मार्केट में जैसे एनएससी और बीएसई, ये दोनों स्टॉक एक्सचेंज है। इसमें जो प्राइस चल रहा है इसमें से ही कंपनी अपना शेयर को बाय करता है मार्केट प्राइस में, इसको open market कहा जाता है। हाँ, मैंने एनएसई और बीएसई दोनों लिखा। अगर कंपनी सिर्फ कोई किसी एक एक्सचेंज में लिस्टेड होगा तो उसी एक्सचेंज में बाय करेगा, दोनों में से होगा तो दोनों में से कर सकता है। लेकिन इसमें से कुछ रूल्स एंड रेगुलेशन है जो आपको समझना होगा। जैसे फास्ट है, कंपनी जब भी इसी तरह open market में बायबैक करेगा तो फास्ट कंपनी को सेबी को इन्फॉर्म करना पड़ेगा और एक्सचेंज को इन्फॉर्म करना पड़ेगा। जैसे कंपनी अगर दोनों एक्सचेंज में लिस्टेड है तो दोनों एक्सचेंज को इन्फॉर्म करना पड़ेगा, और एक एक्सचेंज में लिस्टेड है तो एक एक्सचेंज को इन्फॉर्म करना पड़ेगा और सेबी को इन्फॉर्म करना पड़ेगा। और उसमें ये बताना पड़ेगा कि कंपनी कितना क्वांटिटी बायबैक करने जा रहा है। फिर सेबी ने एक प्राइस बैंड दे देता है कंपनी को। जैसे कंपनी का प्राइस मान लेते हैं मार्केट में 100 चल रहा है तो सेबी ने एक अपर बैंड दे देगा। मान लेते हैं सेबी ने 110 अपर बैंड दे दिया, तो कंपनी जब मार्केट में शेयर को बाय बैक करने जाएगा तो ये 110 से ऊपर ये बाय नहीं कर पाएगा। अगर शेयर प्राइस 110 को क्रॉस कर जाता है तो कंपनी तब बाय नहीं कर पाएगा, उसका नीचे होगा तब कंपनी बाय कर पाएगा। और इसी तरह का नियम इसीलिए दिया जाता है कि कंपनी का जो प्राइस हो कहीं मैनिपुलेट ना हो जाए, क्योंकि देखिए कंपनी अगर भारी मात्रा में बायबैक ला रहा है तो मार्केट में डिमांड होगा। अगर शेयर का डिमांड होता है तो आप जानते हो कि शेयर प्राइस ऊपर चला जाता है। तो इसी तरह अगर भारी मात्रा में ला रहा है तो कंपनी का शेयर प्राइस तो कंपनी अपने आप ही बहुत इंक्रीज कर देगा, जो मैनिपुलेट हो जाएगा। तो इसी रिस्क को कंट्रोल करने के लिए अपर सर्किट लगाया जाता है कि आप इससे ऊपर प्राइस में अपना शेयर बाय नहीं कर सकते, इसका नीचे है तो कर सकते हो। तो एक बार जब सेबी अप्रूव कर देता है कंपनी को कि आप open market में से बाय कर सकते हो, तब उसके बाद वन ईयर तक का टाइम रहता है। मतलब कंपनी इस वन ईयर के अंदर कभी भी जितना भी शेयर को अप्रूव किया वो शेयर बाय कर सकता है, लेकिन इस अपर बैंड के नीचे का प्राइस में अगर ऊपर चला जाता है तो कंपनी बाय नहीं कर पाएगा। तो किसी भी कंपनी चाहेगा कि हम कम से कम प्राइस में बाय करूंगा, क्योंकि कंपनी को उसमें फायदा होगा, जितना कम में वो बाय करेगा उतना फायदा होगा। कंपनी इसी तरह जब प्राइस कम आएगा तब बाय कर सकते हैं, इस तरह किस्तों में बाय कर सकता है, या फिर कंपनी चाहेगा कि एक बार में ही बाय कर लेना तो भी कर सकता है। नेक्स्ट जो टाइप है वो है tender offer. इसमें क्या होता है, इसमें कंपनी एक फिक्स प्राइस रख देता है और डायरेक्ट एनएसई एंड बीएसई से जाके बाय नहीं करता है। इसमें अपना जो शेयर होल्डर्स है उनको ऑफर करता है कि हम इस प्राइस में अपना शेयर को बाय करना चाहते हैं, आप इसमें हिस्सेदारी ले सकते हो। जैसे मान लेते हैं कंपनी का जो शेयर प्राइस जो मार्केट में चल रहा है हंड्रेड रुपीज़ और कंपनी वन हंड्रेड टेन रुपीज़ में अपना बाय बैक ऑफर लाया है। मतलब क्या है, कंपनी अपना शेयर होल्डर को बोल रहा है कि हम वन हंड्रेड टेन रुपीज़ में अपना शेयर होल्ड शेयर को बाय करना चाहते हैं, आप में से कोई अगर इसमें हिस्सेदारी लेना चाहते हो तो आप ले सकते हो। और जितना भी tender offer आता है वो ज़्यादातर मार्केट प्राइस से ऊपर में ही आता है, क्योंकि देखिए अगर मार्केट प्राइस से नीचे कोई कंपनी अपना शेयर को बाय बैक करना चाहेगा तो कोई भी शेयर होल्डर उसमें हिस्सेदारी नहीं लेगा, क्योंकि मार्केट में उसको ज़्यादा प्राइस मिल रहा है तो कम में क्यों बेचेगा, तो इसीलिए इसको ज़्यादा रखा जाता है। और दूसरा कारण ज़्यादा रखने का, जैसे मैंने आपको बताया कि dividend देने के बजाय कंपनी बाय बैक करता है, तो dividend देने का मतलब क्या है, कंपनी अपना प्रॉफिट से शेयर होल्डर को रिवार्ड करना चाहता है, तो उसके जगह बाय बैक ले रहा है, तो इसीलिए कंपनी ज़्यादा प्राइस रख देता है ताकि अपना शेयर होल्डर को रिवार्ड कर पाए। मार्केट में हंड्रेड चला है वन हंड्रेड टेन, यानी टेन रुपीज़ का रिवार्ड दे रहा है अपना शेयर होल्डर को। तो इसी सब कारण के लिए कंपनी अपना जो बायबैक प्राइस है वो ऊपर रख देता है। और ये जो tender offer है, इस tender offer में भी जैसे मैंने आपको bonus share, stock split, dividend share उस सब वीडियो में बताया था कि ई ex-date रहता है, record date रहता है, इसमें भी सेम ही रहता है। तो आपने अगर वो सब वीडियो देखे हो तो आप ई ex-date, record date आपको पता होगा, लेकिन आपको अगर पता नहीं है तो मैं यहाँ पे थोड़ा आपको बता देता हूँ। जैसे मैंने आपके सामने ये प्लॉट कर लिया है तो इसमें आपको समझाऊंगा। जैसे एक डिक्लेरेशन डेट रहता है, जैसे हम मान लेते हैं कि फर्स्ट नवंबर कोई कंपनी डिक्लेयर करता है कि हम बाय बैक लाने वाले हैं tender offer का। जिस दिन को डिक्लेयर कर रहा है उस दिन को डिक्लेरेशन डेट कहा जाएगा। और एक डेट रखा जाता है जिसको कहा जाता है record date. जैसे हमारा केस में अभी हम इस एग्जाम्पल के तौर पर लिया है फिफ्टीन नवंबर को। तो record date का मतलब क्या है वो अभी आपको समझना होगा। जैसे आप जानते हैं कि कोई भी कंपनी का शेयर स्टॉक एक्सचेंज में बाय सेल होता रहता है, तो बाय सेल होता रहता है तो मतलब शेयर होल्डर भी चेंज होता रहता है। तो कंपनी के लिए ये तय करना मुश्किल हो जाता है कि कौन सा शेयर होल्डर का share buyback में एक्सेप्ट किया जाएगा, क्योंकि हर दिन वो चेंज होता रहता है। तो उसी लिए कंपनी एक डेट फिक्स कर देता है और उसको record date बोला जाता है। उस दिन क्या होता है, कंपनी अपना जो शेयर होल्डर का रजिस्टर है उसको चेक करता है और वहाँ पे जिन जिन शेयर होल्डर का नाम मिलता है उस दिन उन्हीं का बायबैक का जो टेंडर है उसको एक्सेप्ट किया जाता है। तो हमारे इस केस में अभी पंद्रह नवंबर, तो कंपनी पंद्रह नवंबर का अपना शेयर होल्डर का रजिस्टर चेक करेगा और उनमें से जितना भी शेयर होल्डर का नाम मिलेगा उनका जो टेंडर है वो एक्सेप्ट किया जाएगा। लेकिन आप जैसे जानते होंगे कि इंडिया में जो ट्रेडिंग साइकिल है वो टी प्लस टू डे का, मतलब आपका नाम अगर रिकॉर्ड में रखना है तो आपको पंद्रह तारीख का दो दिन पहले आपको शेयर को बाय कर लेना पड़ेगा, जैसे तेरह नवंबर को, तो ये आपका शेयर पंद्रह नवंबर को आएगा, क्योंकि टी प्लस टू डे का साइकिल चलता है यहाँ पे। तेरह तारीख के पहले आपके पास अगर शेयर है, आप सेल नहीं किए हो तो भी आपका नाम यहाँ पे रहेगा, या फिर आप तेरह तारीख को जाके शेयर को बाय कर रहे हो तो भी आपका नाम यहाँ पे रहेगा। लेकिन चौदह तारीख को जाके आप बाय कर रहे हो तो आपका नाम इस दिन नहीं आएगा, क्योंकि आपका शेयर आएगा सोलह तारीख को, यहाँ पे आएगा सोलह तारीख को, दो दिन के बाद, तो आपका नाम यहाँ पे नहीं रहेगा। इसीलिए इस चौदह तारीख को ई ex-date कहा जाता है। मतलब इस दिन में आके अगर कोई बाय कर रहा है तो उनका नाम इस record date में नहीं रहेगा, उन्होंने एलिजिबल नहीं होगा बाय बैक में हिस्सेदारी लेने के लिए, इसलिए इसको ई ex-date कहा जाता है। लेकिन मैं यहाँ पे आपको और एक चीज़ कहना चाहूँगा कि 2020 में जो सेबी का न्यू मार्जिन रूल्स लाया गया है, उसके तहत कई ब्रोकर सेम डे या फिर एक दिन के बाद डिलीवरी दे रहा है। मतलब कोई अगर चौदह तारीख को बाय कर रहा है तो सेम डे डिलीवरी हो जा रहा है या फिर पंद्रह तारीख को डिलीवरी हो जा रहा है। तो उस केस में कंपनी का जो शेयर होल्डर है वो अगले दिन उसके शेयर होल्डर का रजिस्टर में आ जाएगा। लेकिन ये क्योंकि नया नियम है तो इसके रिगार्डिंग अभी भी हमें कोई अपडेट नहीं मिला कि शेयर होल्डर में उस दिन आ जाता है क्या नहीं आ जाता है। हाँ, लेकिन जो न्यू रूल्स आया है उसके तहत बहुत सारा ब्रोकर ऐसा कर रहा है, मतलब सेम डे डिलीवरी दे रहा है, इसके अगले दिन डिलीवरी दे रहा है। तो आगे आने वाले दिन शायद ये भी चेंज हो जाएगा, जो ex-date और record date, इसका भी कुछ मैकेनिज्म चेंज किया जा सकता है। लेकिन फिलहाल ये चल रहा है या इतने दिन तक यही चल रहा था, इसीलिए मैं आपको ये भी समझा दिया और जो नया रूल्स है उसको भी समझा दिया, क्योंकि आगे जाके अगर आपको दिखाई दे कि सेम डे तो डिलीवरी हो रहा है तो आपने तो बताया था टू डे में होता है, तो आपका दिमाग में कन्फ्यूज़न आ जाएगा। तो आगे जाके ऐसा भी हो सकता है कि ये जो ex-date और record date इसका भी कुछ चेंज किया जा सके। तो मेरा मकसद क्या है कि आपको share buyback के बारे में समझाना और फिलहाल जो चेंज किया गया है उसको भी समझाना, क्योंकि आगे जाके आपको कन्फ्यूज़न ना आए। तो पंद्रह तारीख को जिस जिसका नाम शेयर होल्डर में मिल जाएगा वो नेक्स्ट जब कंपनी buyback का विंडो खोल देगा उसके बाद इस record date के बाद कंपनी buyback का एक विंडो खोल देता है, उसमें जाके अपना टेंडर वो जमा कर सकता है। और ये जो buyback का विंडो ये मिनिमम पंद्रह दिन खुला रहता है और मैक्सिमम थर्टी डे, ये कंपनी चूज कर कितना दिन खुला रखेगा। जिसका नाम record date के अंदर है वो अपना शेयर जाके टेंडर कर देगा कंपनी को। तो लेट से मान लेते हैं कोई शेयर होल्डर हंड्रेड शेयर को टेंडर कर दिया, ऐसा नहीं है कि हंड्रेड शेयर को ही एक्सेप्ट किया जाएगा, कंपनी का कुछ एक्सेप्टेंस रेशियो है उसके हिसाब से कंपनी इसको एक्सेप्ट करेगा। अगर पूरा एक्सेप्ट नहीं कर रहा है तो बाकी जितना भी एक्सेप्ट कर रहा है उतना ले लेगा, बाकी का जो शेयर होल्डर है उनको रिटर्न कर दिया जाएगा और जितना एक्सेप्ट किया जाएगा उतना का पैसा शेयर होल्डर को दे दिया जाएगा। तो आशा करता हूँ आपको share buyback का हर एक पॉइंट पता चल गया, जितना भी मैं जानता था आपको हर एक पॉइंट बताने का मैंने यहाँ पे कोशिश किया। तो मैं आशा करता हूँ ये वीडियो देखने के बाद आपको कोई और वीडियो देखने का ज़रूरत नहीं पड़ेगा buyback के बारे में, क्योंकि मैंने इस वीडियो में हर एक पॉइंट को कवर कर दिया। आपको अगर इस वीडियो में कुछ सीखने को मिला और मेरा ये एफर्ट आपको पसंद है तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, क्योंकि इसी तरह का कंटेंट मैं इस चैनल की मदद से देता रहूँगा। वीडियो को देखने के लिए thank you, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।